चलिए नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो चलिए स्वागत करता हूँ आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल मैथ अड्डा सारण में। और आज हम देखने वाले हैं MD Classes वाले सर Satyam Gupta सर का जो Railway Group D का जो प्रैक्टिस सेट आया है, जिसे हम golden group D practice set के नाम से जानते हैं, उसका जीके जीएस का सेट नंबर दो देखने वाले हैं। तो चलिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जाइए, क्योंकि कभी-कभी होता क्या है, हम गांव देहात में हैं, वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन नहीं जाता है, तो मैं टेलीग्राम चैनल पे वीडियो को शेयर कर देता हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की क्लास को हम शुरू करते हैं। आइए अब हम बात करते हैं अनअकैडमी की। अनअकैडमी जो है इंडिया का सबसे लार्जेस्ट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है, जहां इंडिया के टॉप एडुकेटर जो है अनअकैडमी पे टीच करते हैं। अनअकैडमी आप सभी के लिए बहुत सारा स्पेशल ऑफर जो लेके आया है। अगर आप SSC, CGL, CHSL, MTS, GD की तैयारी करते हैं तो आप अनअकैडमी से सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अनअकैडमी पे आपको जैसे ही आप हमारा Refral Code लगाएंगे SARAN10, तो आपको इंस्टेंट टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जाइए, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, सब्सक्रिप्शन लीजिए और हमारा Refral Code SARAN10 जो है जरूर लगाइएगा। देखिए अनअकैडमी आप सभी के लिए लेके आए हैं अनअकैडमी अल्ट्रा कॉम्बैट। इसमें आपको क्या मिल रहा है, your action plan to crack bank और एसएससी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दो हज़ार बाईस के लिए, जो कि अल्ट्रा कॉम्बैट है। इसमें बैंक और एसएससी का एग्जाम इंक्लूड है। देखिए अगर हम बात करें, ये अनअकैडमी हमेशा आपके लिए कुछ नया लेके आते रहता है। यहाँ पे आप देखिए something big is coming your way, आपके रास्ते में कुछ नया आने वाला है। आप चौबीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को एक अल्ट्रा कॉम्बैट एग्ज़ाम भी होने वाला है, तो आप हमारा Refral Code जो है SARAN10 लगाइए और अभी इनरोल कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, आप अभी इनरोल कर लीजिए और हमारा Refral Code SARAN10 को जो आप ज़रूर लगाइए। तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अनअकैडमी आप सभी के लिए हमेशा कुछ ना कुछ लेके आता है। इसके साथ ही अनअकैडमी पे बहुत सारा आइकॉनिक फीचर है। अगर आप वहाँ से सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट भी मिलने वाला है। अगर आप मेरी बात माने तो मैं बोलूँगा कि आपको कम से कम एक साल का सब्सक्रिप्शन आपको। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि किस साल तक भारतीय रेल का लक्ष्य है कि सभी ब्रॉडगेज पटरियों के नब्बे परसेंट विद्युतीकरण हो जाए। तो ये कब तक का लक्ष्य है? लक्ष्य जो था ये दो हज़ार बीस इक्कीस तक का था कि कम से कम चौबीस हज़ार चार सौ मार्ग वर्ग किलोमीटर को मौजूदा माने ब्रॉडगेज पटरियों के नब्बे प्रतिशत तक यानी कि विद्युतीकरण हो जाने का लक्ष्य जो था दो हज़ार बीस इक्कीस था।
2016 में प्रधानमंत्री के अंतर्गत जो रेलवे मंत्री थे सुरेश प्रभु जी, उन्होंने ये कहा था कि 2020-21 तक 90% तक ये हो जाना चाहिए। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगे, मैथ का वीडियो जो है, मैथ का प्रैक्टिस सेट 2 अपलोड हो गया है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके आप देख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण पृथ्वी की सतह का औसत तापमान किस दर से बढ़ता है। तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो होता है पृथ्वी का तापमान वो आपको 0.5 डिग्री सेल्सियस जो होता है ये प्रति वर्ष की दर से, मतलब प्रति वर्ष बढ़ता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, ब्लैक होल जो है संबंधित सही बयानों का चयन करें। ब्लैक होल उसका गुरुत्वाकर्षण प्रभाव कमजोर होता है, यह प्रकाश को दर्शाता है, या यह हॉकिंग रेडिएशन का उत्सर्जन करता है, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो ब्लैक होल का होता है यह हॉकिंग विकिरण थर्मल विकिरण है, जिसे सापेक्षतावादी क्वांटम प्रभाव के कारण ब्लैक होल की घटना क्षितिज के पास जारी करने के लिए सिद्धांतित किया गया है, यानी कि यह हॉकिंग रेडिएशन को उत्सर्जन करता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, साढ़े छियासठ डिग्री अंश उत्तरी अक्षांश क्या दर्शाता है? तो साढ़े छियासठ डिग्री जो उत्तरी अक्षांश जो है ये आपका उत्तर ध्रुव आर्किट यानी कि नॉर्थ आर्टिकल सर्किल को दर्शाता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न मैथ का वीडियो अपलोड हो चुका है, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट, रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? तो मिल्क ऑफ जो मैग्नीशिया होता है ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्स का एक अकार्बनिक यौगिक होता है, जिसका रासायनिक सूत्र होता है M G O H twice, ठीक है, यानी कि क्या होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ये मिक्स क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा अंग विष हरण करता है और पाचन के लिए आवश्यक रसायनों को पैदा करता है? क्या करता है? विष को हरण करता है और पाचन के लिए आवश्यक रसायनों को ये करता है। तो लीवर जो होता है यानी यकृत, ये यकृत उदर गुहा के ऊपरी दाहिने हिस्से में डाय-, डायफ्राम के नीचे और पेट के ऊपर दाहिनी किडनी और आंतों में स्थित होता है। और शंकु के आकार का यकृत एक गहरे लाल भूरे रंग का अंग होता है, जिसका वजन लगभग 3 पाउंड के आसपास होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं कि एस्पोडोस, एस्पोडोसोल्स कहाँ पर पाए जाते हैं? तो एस्पोडोस जो होता है ये अक्सर ठंडे नम जलवायु में शंकुधारी जंगल के नीचे ये पाए जाते हैं। तो ये उत्तरी शंकुधारी वन के में पाए जाने वाले हैं। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये विश्व स्तर पर वे लगभग चार प्रतिशत बर्फ मुक्त भूमि क्षेत्र पर कब्जा करते हैं ये, ठीक है। और यूएस में लगभग साढ़े तीन प्रतिशत भूमि क्षेत्र पर ये स्पोडोसोल जो है ये कब्जा किए हुए हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, थोड़ा सा इसे जूम कर लेते हैं, थोड़ा सा आउट हो गया, रुक जाइए, देखते हैं। इन समितियों का गठन पंचायती राज संस्थाओं को सौंपे जाने वाले ढांचे, शक्तियों और कार्यों का अध्ययन करने के लिए किया गया था। उनका कानूनी क्रमिक क्रम क्या है? अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है अस्थानम समिति, अशोक मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति और जीवी के राव समिति। इसका जो है सही रूप क्या होगा? पहले कौन, यानी कि पहले कौन होगा, यानी कि कानूनी क्रमिक में आपको सजाना है। तो पहले हो जाएगा बलवंत राय मेहता समिति, दूसरा में होगा संथानम समिति, तीसरा में होगा अशोक मेहता समिति, चौथा में होगा जीवी के राव समिति। यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, वनों में ऋषियों द्वारा निम्नलिखित में से क्या लिखा गया था? वनों में ऋषियों द्वारा क्या लिखा गया था? तो वो लोग अरण्यक लिखे थे। क्या लिखे थे? अरण्यक अनुष्ठान, अनुष्ठान जो है बलिदान के अर्थ से संबंधित प्राचीन भारतीय वेदों का हिस्सा है। वे आमतौर पर वेदों के बाद के वर्गों का प्रतिनिधित्व करते हैं और वैदिक ग्रंथों की कई परतों में से एक है। तो ये क्या हो जाएगा? अरण्यक। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रसिद्ध अम्बु अम्बुबाची मेला डैश के मंदिर से संबंधित है। तो ये जो है प्रसिद्ध अम्बुबाची मेला जो है ये कामाख्या मंदिर से संबंधित है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे राष्ट्र संघ के संस्थापक के रूप में जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है? तो थॉमस वुडरो विल्सन जो है, थॉमस वुडरो विल्सन 28 दिसंबर 1856 से 3 फरवरी 1924 के एक अमेरिकी राजनीतिज्ञ और एकेडमिक थे, जिन्होंने 1913 से 1921 तक संयुक्त राज्य के 28वें राष्ट्रपति के रूप में क्या थे, कार्य किए थे। तो ये वुडरो विल्सन जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये राष्ट्र संघ के संस्थापक के रूप में इन्हें जाना जाता है। चलिए अगला प्रश्न, क्षेत्रफल से बल का अनुपात क्या होता है? तो क्षेत्रफल से बल का अनुपात क्या होता है? ये हो जाता है दबाव। क्या होता है? प्रेशर, और तो औसत दबाव हो जाएगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। औसत दबाव को प्रति इकाई क्षेत्र में कार्य करने वाले समान बल के रूप में परिभाषित किया जाता है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि भारत का सर्वोच्च पर्वत कौन सा है? भारत का सर्वोच्च पर्वत जो है नंदा देवी, माउंट एवरेस्ट, केदारनाथ या केटू है। ये प्रश्न जो है एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है कि भारत का सर्वोच्च पर्वत कौन सा है, तो ये आपका केटू है। केटू विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है। यह पाकिस्तान के गिलगित बल्तिस्तान क्षेत्र चीन द्वारा नियंत्रित शिनजियांग प्रदेश में सीमा पर काराकोरम पर्वतमाला के बाल्तोरो मुक्ता उपश्रृंखला में स्थित है। इसका ऊंचाई की बात की जाए तो 8611 मीटर या कह सकते हैं 28,251 फीट की ऊंचाई वाली यह चोटी माउंट एवरेस्ट के बाद पृथ्वी की दस दूसरी सबसे उच्चतम पर, पर्वत चोटी है। ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि लोकसभा और राज्यसभा की सदस्यता के लिए पात्र होने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो कम से कम 25 वर्ष लोकसभा के लिए और राज्यसभा के लिए आपका 30 वर्ष होना चाहिए। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन होम रूल आंदोलन का सचिव था? होम रूल आंदोलन का सचिव कौन था? तो सितंबर उन्नीस सौ ईस्वी सोलह ईस्वी में एनी बेसेंट ने मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की थी तथा उस वक्त जॉर्ज अरुंडेल लीग के सचिव नियुक्त किए गए थे। तो जॉर्ज अरुंडेल, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक आप लोग जरूर करें। चलिए नेक्स्ट, भरहुत स्तूप संबंधित है। तो भरहुत स्तूप किससे संबंधित है? तो ये आपका शुंग वंश से संबंधित है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। शुंग साम्राज्य मगध का एक प्राचीन भारतीय राजवंश था जिसने लगभग एक सौ चौरासी से पचहत्तर ईसा पूर्व तक मध्य और पूर्वी भारतीय उपमहाद्वीप के क्षेत्र को नियंत्रित किया था और मौर्य साम्राज्य की गद्दी संभालने के बाद पुष्यमित्र शुंग ने राजवंश की स्थापना की थी। इसकी राजधानी जो थी ये पाटलिपुत्र थी। नेक्स्ट, कौन से वर्ष से दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई थी? तो दिल्ली सल्तनत की शुरुआत जो हुआ था ये 1206 ईस्वी से शुरू हुआ था। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली सल्तनत तुर्किक और पश्तून यानी अफगान मूल के पांच अल्पकालिक मुस्लिम साम्राज्यों को संदर्भित करता है जिन्होंने 1206 और 1526 ईस्वी के बीच दिल्ली के क्षेत्र पर शासन किया है। नेक्स्ट, सूचना तथा सार्वभौमिक पहुंचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय दिवस 28 सितंबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस वायसराय के शासनकाल के अंतर्गत अंतर्गत दूसरा और तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था? तो दूसरा और तीसरा गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड विलिंग विलिंगटन के द्वारा 1931 से 36 से संबंधित कुछ समय सारणी जो है यानी कि लॉर्ड विलिंगटन के द्वारा हुआ था। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा और तीसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सकल घरेलू उत्पाद निर्धारित करने का पद्धति नहीं है? घरेलू उत्पाद करने का नहीं है तो उत्पादन पद्धति, आय, व्यय, बचत। तो ये बचत पद्धति जो है ये आपका जीडीपी के लिए नहीं है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन जनपद राजस्थान में स्थित है? तो प्राचीन जनपद कौन सा, ये मत्स्य जो है ये आपका राजस्थान में स्थित है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मत्स्य साम्राज्य जो है 700 से 300 ईसा पूर्व वैदिक युग के दौरान सोलह महाजनपदों में से एक था, जैसा कि हिंदू महाकाव्य महाभारत और छठवीं ईसा पूर्व बौद्ध पाठ अंगुत्तर निकाय में वर्णित है, जो अब भारत का आधुनिक राज्य है। राजस्थान में जयपुर जिले के उत्तरी भाग में विराटनगर इसकी राजधानी थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि विश्व रेबीज दिवस प्रतिवर्ष 28 सितंबर को मनाया जाता है। यह दिन किसके पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है? तो जो रेबीज की खोज जो किया था ये लुई पाश्चर ने किया था। इसी के तर्ज पे ये फ्रांसीसी रासायनिक और सूक्ष्म जीव विज्ञानी थे जो इस टीके की खोज किए थे, तो उन्हीं पे ये मनाया जाता है। तो लुई पाश्चर क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बेरोजगारी होती है जब लोगों को वर्ष के कुछ महीनों के दौरान नौकरी नहीं मिलती होती है। तो बेरोजगारी क्या होती है? जब शिक्षक माने जब शिक्षित लोग, मौसमी बेरोजगारी जो होती है, जब लोगों को वर्ष कुछ महीने दौरान नौकरी नहीं मिलती है तो उसे कहते हैं कि मौसमी बेरोजगारी है। क्या है? सीजनल बेरोजगारी। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि मौसमी बेरोजगारी होती है जब लोगों को वर्ष के कुछ महीने के दौरान नौकरी नहीं मिल रही होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के महानिदेशक के रूप में कार्यभार जो है संभाला है? तो लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीरपाल सिंह ने राष्ट्रीय कैडेट कोर के नए महानिदेशक का कार्यभार संभाला है। तो गुरबीरपाल सिंह, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रबर का प्राकृतिक बहुलक क्या है, ये एनटीपीसी में पूछा गया है। रबर का जो प्राकृतिक बहुलक होता है ये आइसोप्रोपिन होता है। आइसोप्रोपिन एक हेमिटर, हेमिटरपिन होता है, ठीक है। तो ये आइसोप्रोपिन क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ये थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसे क्वेश्चन है कि कृत्रिम ग्रीन हाउस के शीशे डैश होते हैं। तो कृत्रिम ग्रीन हाउस के शीशे जो होते हैं ये आवक सौर विकिरण के लिए पारदर्शी किंतु निर्गामी और रक्त विकिरण के लिए अपारदर्शी होते हैं। तो यहाँ ऑप्शन ए ही क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि चुंबकीय प्रवाह का ऐसा इकाई क्या होता है। तो चुंबकीय प्रवाह का ऐसे मात्रक जो होता है ये वेबर होता है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, क्रैसुलेसी अम्ल उपापचय किसमें होता है? ये किसमें उपापचय? तो क्रैसुलेसी जो अम्ल होता है ये गुदेदार पौधा में होता है। क्या होता है? गुदेदार पौधा में होता है। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बांसुरी पर डांट के एक रोग का कोन का उपयोग डैश को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। जब आप बांसुरी देखे होंगे तो एक कोन होता है, उस पर किस लिए किया जाता है, उसका टॉर्क जो है ना, यानी कि बलाघूर्ण कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मेसोफिल कोशिकाओं में क्या होता है? मेसोफिल कोशिकाओं की बात की जाए तो इसमें प्रकाश संश्लेषण होता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पीतल किसका मिश्र धातु होता है? तो पीतल जो है कॉपर और जिंक का क्या होता है, मिश्र धातु होता है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, ये एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कॉपर सल्फेट का रंग कैसा होता है? तो कॉपर सल्फेट का रंग जो होता है ये आपका नीला होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, चाय बनाने के लिए टी बैग का उपयोग डैश का एक उदाहरण होता है। चाय बनाने के लिए टी बैग का उपयोग जो होता है अर्धपारगम्य का उदाहरण होता है, यानी कि सेमी परमीबल होता है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग ट्रेन में यात्रा करते हैं तो वो टी बैग मिलता है, दूध ढार देगा लोग और टी बैग वैग डाल के ऐसे ऊपर नीचे हिलाइए, पी जाइए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा रसायन खाना पकाने और पौधों के विकास के नियमन में मदद करता है? तो एथेफॉन जो होता है वह रसायन है एथेफॉन, जो खाना बनाने, खाना पकाने और पौधों के विकास के नियमन में मदद करता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, आधुनिक आवर्त सारणी के 18 समूह और 7 आवर्त होते हैं, उस तत्व की परमाणु संख्या क्या है जिसे दूसरे समूह और चौथे आवर्त में रखा गया है। अब देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में 18 समूह 7 आवर्त होते हैं, उस तत्व का परमाणु संख्या क्या है जिसे दूसरे समूह और चौथे आवर्त में रखा गया है, उसका परमाणु संख्या क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा। तो ऑप्शन बी ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, उष्मा गति का पहला नियम संबंधित है। उष्मा गति का पहला नियम जो है ये ऊर्जा संरक्षण से संबंधित है, यानी कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन एनर्जी। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ऐसे डैश एक ऐसे तत्व के परिवार के सदस्य हैं जिसमें सभी में प्रोटॉन की संख्या समान लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या अलग-अलग होती है। <clears throat> तो आइसोटोप जो होता है समान परमाणु क्रमांक वाले न्यूक्लियोटाइड आइसोटोप कहलाता है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि स्पंज क्या होता है। स्पंज एक जानवर होता है। स्पंज क्या होता है, एक जानवर होता है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सफ़ेद कपड़े काले कपड़ों की तुलना में ठंडे क्यों होते हैं? आप सभी जानते हैं सफ़ेद कपड़ा जो होता है काले कपड़े की तुलना में ठंड होता है क्योंकि वह संपूर्ण रूप से प्रकाश को परावर्तित कर देता है और ब्लैक जो होता है ये प्रकाश को ऑब्जर्व कर लेता है, तो वे संपूर्ण प्रकाश को परावर्तित करते हैं। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका द्रव्यमान अधिक है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या हाइड्रोजन के नाभिक का? तो किसका द्रव्यमान अधिक होता है? तो न्यूट्रॉन का द्रव्यमान सबसे अधिक होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, फॉर्मिक एसिड किसके द्वारा निर्मित होता है? तो फॉर्मिक एसिड जो होता है लाल चींटी के डंक में क्या होता है, फॉर्मिक एसिड होता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पृथ्वी है, पृथ्वी क्या है, उष्मा का अच्छा अवशोषक है, उष्मा का बुरा अवशोषक है, उष्मा का खराब अवशोषक और उष्मा का खराब रेडिएटर है, या उष्मा का अच्छा अवशोषक और उष्मा का अच्छा रेडिएटर है। तो पृथ्वी क्या है? पृथ्वी जो होता है, पृथ्वी गर्मी का खराब अवशोषक होता है और गर्मी का खराब रेडिएटर होता है। तो हम कह सकते हैं उष्मा का खराब अवशोषक और उष्मा का खराब रेडिएटर। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? तो कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 2882 होता है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सच्ची मछली होती है? तो सच्ची मछली कौन होता है? Silver fish, star fish, dog fish या कटल फिश। तो डॉग फिश जो होता है ये आपका सच्ची मछली होती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक करते चलिए। आइए, ये सब मैथ क्वेश्चन है, मैथ का वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो जाके वीडियो को देखिए।
और मैक्सिमम लाइक कीजिए। आपके लाइक से कुछ होने वाला नहीं है, आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं ऐसे ही कंटिन्यू वीडियो आप सभी के लिए लेके हाजिर होता रहूँगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा। तो अगर वीडियो को अच्छा लगा होगा तो आपको क्या करना है, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है। अगर आपके साथ ही कोई दोस्त है तो उस दोस्त को वीडियो को शेयर करना है। अगर आप चैनल पे आप नए हैं तो आपको चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है। क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।